नमस्कार, आप देख रहे हैं S P N nine news और मैं हूं आपके साथ मनीष कुमार सैनी। मैनपुरी लोकसभा सीट पर अपने ससुर mulayamsinghyadav के निधन के बाद राजनीति के मैदान में उतरी dimple yadav का साथ हर कदम पर akhilesh yadav देते रहे हैं। यदि राजनीतिक उद्देश्य को दरकिनार कर दिया जाए तो ये जोड़ी जीवन की हर डगर पर एक दूसरे के साथ हमेशा से ही देती रही है। फिर चाहे वो अखिलेश का विदेश जाकर शिक्षा ग्रहण करने का दौरा रहा हो या फिर परिवार को विवाह के लिए राजी करना या फिर अखिलेश का राजनीति के मैदान में उतरना, दोनों ने एक दूसरे का साथ हमेशा से दिया है। दो बार मुख्यमंत्री के पद पर काबिज रह चुके akhilesh yadav mulayamsinghyadav के बड़े बेटे हैं, जबकि dimple yadav Uttarakhand के लेफ्टिनेंट कर्नल एस सी रावत की बेटी हैं। अखिलेश ने राजस्थान मिलिट्री स्कूल धौलपुर से प्राथमिक शिक्षा प्राप्त की है। मैसूर के S J college of engineering से स्नातक किया है और उसके बाद वो आगे की पढ़ाई के लिए ऑस्ट्रेलिया चले गए, जहां उन्होंने सिडनी विश्वविद्यालय से स्नातकोत्तर की डिग्री हासिल की। डिंपल और अखिलेश की पहली मुलाकात उनके एक दोस्त के घर पर हुई थी। उस वक्त डिंपल सत्रह साल की थी और अखिलेश इक्कीस के। मुलाकात में जान पहचान हुई और फिर दोस्ती और शुरुआत हुई प्रेम कहानी की। दरअसल अखिलेश उस वक्त इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर रहे थे। एक पत्रकार ने akhilesh yadav की जिंदगी पर एक किताब लिखी है जिसका नाम akhilesh yadav बदलाव की लहर है। इस किताब में उन्होंने अखिलेश की निजी जिंदगी से जुड़ी कई अहम बातें भी बताई हैं। किताब के मुताबिक अखिलेश और डिंपल दोस्त से मिलने का बहाना बनाकर एक दूसरे से छुप छुप कर मिलते थे। सिडनी जाने के बाद भी अखिलेश और डिंपल लगातार संपर्क में रहे। अखिलेश डिंपल को गुलाबी खतों में प्रेम के पैगाम लिखते थे। खतों से ये प्रेम कहानी चार साल तक चलती रही। जब अखिलेश अपनी पढ़ाई पूरी कर वापस लौटे तो उनके मन में डिंपल को अपनी दुल्हनिया बनाने का पक्का इरादा बन चुका था। लेकिन जैसे हर lovestory में बाधा होती है तो दोनों के घरवाले इस रिश्ते के लिए राजी नहीं हुए। mulayamsinghyadav और डिंपल के घरवाले इस रिश्ते का विरोध करने लगे, लेकिन अखिलेश ने सबसे पहले अपनी दादी को राजी किया। इसके बाद उनकी जिद को पिता ने भी मान लिया। उधर डिंपल ने भी अपने घरवालों को राजी कर लिया। इस तरह परिवार की रजामंदी के साथ दोनों चौबीस नवंबर उन्नीस सौ निन्यानवे को वैवाहिक बंधन में बंध गए। तीन दिन बाद दोनों की वैवाहिक जीवन के चौबीस वर्षों में प्रवेश करने वाले हैं। akhilesh yadav और डिंपल की तीन बच्चे हैं, जिनके नाम आदिति, टीना और अर्जुन हैं। इसमें टीना और अर्जुन जुड़वा हैं। अखिलेश और डिंपल जितने गृहस्थ जीवन में एक दूसरे का साथ देते हैं, उतना ही साथ राजनीति के सफर में भी देते रहे हैं। शादी के बाद डिंपल भी अपने पति के साथ राजनीति के मैदान में उतरी। जीत और हार का दौर पार करते हैं। कन्नौज से लगातार दो बार सांसद रह चुकी हैं।
वह अब ससुर की विरासत संभालने के लिए कदम बढ़ा रही हैं। मुलायम सिंह के निधन के बाद खाली हुई मैनपुरी सीट पर सपा ने उन्हें अपना प्रत्याशी बनाया। परिवार की इस विरासत को संभालने के लिए डिंपल पूरे दमखम के साथ प्रचार प्रसार में जुट गईं। वहीं उनका साथ पति सहित पूरा परिवार वहीं उनका साथ पति सहित पूरा यादव परिवार देता रहा है। देश और दुनिया से जुड़ी तमाम जानकारी के लिए आप देखते रहिए S P N nine news. मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।